कुछ लोग अक्सर खुद के बारे में सोचते हैं और ये कहते हैं कि मैं तो बहुत अच्छा इंसान हूँ, मैं बहुत दयालु हूँ, लेकिन उन्हें पता ही नहीं चलता कि वो किस तरह अपनों से व्यवहार करते हैं, वो किस तरह अपनों से बातें करते हैं। ये बच्चे अपनों के साथ सीधे मुंह बात नहीं करते और उनका अपमान करते रहते हैं। तो इन बच्चों से मैं कहना चाहता हूँ कि जब कोई खुद को दयालु समझता है तो वास्तव में वैसा व्यवहार भी उन्हें सबके साथ रखना चाहिए और शुरुआत घर वालों से ही करनी चाहिए। दुनिया के साथ अच्छा और अपने घर वालों के साथ बुरा व्यवहार रखना गलत है। जब इंसान अपने हर रिश्ते में एक दूसरे की भावनाओं की कद्र करता है, तभी जीवन की गाड़ी ठीक से आगे बढ़ती है। सिर्फ दूसरा इंसान तुम्हारी भावनाओं को समझे और तुम्हारी सेवा करे, ये बात गलत है। तुम्हें भी अपनों की भावनाओं की कद्र करनी चाहिए और उनकी इच्छाओं का मान रखना चाहिए। समाज में अपनी इज्जत और नाम कमाना चाहते हो तो वो केवल पैसे से नहीं होगा। जब तुम अपनों के सुख दुख की चिंता करोगे, उनके भावनाओं की कद्र करोगे, तब असली मायने में इंसानियत में तुम आगे, इंसानियत के रूप में तुम आगे पहुंच जाओगे। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है। खुश रहो और खूब मुस्कुराओ।